ये क्रिमिनल है वो, एक रेपिस्ट घर के अंदर क्या कर रहा है? गंदा इंसान है तेरा बाप, क्रिमिनल है। गुनाह करके बैठो आपको सज़ा नहीं मिल रही, सज़ा तो हम देंगे ना आपको। आपने उसको तब जाके मारा है जब वो रेडी भी नहीं था, गलत हुआ है उसके साथ, आपको उसको गलत पोर्ट्रे किया गया है। इस बार एफ आई आर यहाँ हो।
बिग बॉस के घर में हुई है पहली लड़ाई जहां अरमान ने जड़ा है विशाल को थप्पड़। और इस पूरे मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं विशाल के बहुत ही खास दोस्त। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you so much. आप तो पहले अरमान को नाम से मत बुलाइए, क्रिमिनल बुलाया करें, बुलाया करें उसे। और पूरी भारत की जनता को मैं ये कहूँगा कि क्रिमिनल है वो, और हम उसे ग्लोरीफाई कर रहे हैं जो हम ना करें। एक तो जो क्राइम हम सबके सामने है वो है कि एक शादी होते हुए भी दूसरी शादी करना is a crime without giving divorce to the first in Indian society.
या या in Indian society
It's a crime in our jurisdiction.
या
तो जो हमें दिखाई देता है। और तीसरा क्राइम अब जब सामने हमारे अब आ रहा है बाहर, जिस पे मैं रिसर्च कर रहा हूँ और मेरे हाथ में इसलिए मैं बोल नहीं सकता, लेकिन ऐसा पता चलता है, आपको भी पता ही होगा उस पर पॉस्को वॉस्को के केसेस हैं, रेपिस्ट है, रेपिस्ट है, एक रेपिस्ट घर के अंदर क्या कर रहा है।
हम्म ऐसी खबरें। हम्म
और हमने हमारे दोस्त को, एक माँ ने अपने बेटे को एक ऐसे क्रिमिनल के साथ रहने घर पे नहीं भेजा है, एक रेपिस्ट के साथ घर में रहने नहीं भेजा। हम क्या ग्लोरीफाई कर रहे हैं? उसका बच्चा क्या, अगर उसका बच्चा घर में बैठ के अगर शो देख के बोलता है मेरा पापा हीरो है, तो उसके बच्चे को पता चलना चाहिए कि तेरा पापा हीरो नहीं है, तेरा पापा चीटर है, तेरा पापा चीप हरकत है, तेरा पापा निहायती बेहुदा है इंसान है, गंदा इंसान है, तेरा बाप क्रिमिनल है। तो हम ऐसी चीज़ें glorify at least in India हम नहीं कर सकते, और जो गलत है उसको गलत बताना पड़ेगा।
तो सबसे पहले आपने देखा वो जिस तरह से पायल आकर आरोप लगाती हैं, उनके कैरेक्टर पे बात उठाती हैं, आपका और आप मतलब विशाल के घर वालों का क्या रिएक्शन है?
ऑफ कोर्स पहले तो आप ना अपनी चीज़ें भूल जाते हैं। आपने वो एक और क्लिप देखी होगी जहाँ पे पायल कह रही है किसी को तो कि आपका हथियार छोटा है क्या, what did she mean? हमें सबको सबको समझ आया, आपको समझ आया आपका हथियार छोटा का मतलब क्या होता है, मुझे भी समझ आया, तब आपको समझ नहीं आया कि आप किसी के लिए बोल सकते हो। और जब आपके इंटेंशंस भी वही थे बोलने के, हमारे भाई के तो इंटेंशंस भी वो नहीं थे, सिर्फ मैं नहीं बोलता हूँ, पूरी भारत की जनता बोल रही है। आप जियो के कमेंट्स खोल के देख लो, आप विशाल के कमेंट्स खोल के देख लो, चलो इस पर विशाल के सपोर्टर्स बोल सकते हैं कि नहीं विशाल के इंटेंशंस वो नहीं थे जब पायल को उसने बोला कि आप पायल सुंदर लगती है मुझे। एक तो उसके वर्ड्स पलट दिए गए, पायल आके बोलती है कि मुझे अच्छी लगती है कृतिका भाभी, ऐसा तो उसने नहीं बोला था, सुंदर बोला था, सुंदर सुंदर, हाँ भाभी भाभी सुंदर दिखती है, तो ये कोई गुनाह है क्या?
एग्जैक्टली, ये बोला था कि पायल बहुत सुंदर दिख, सॉरी कृतिका बहुत सुंदर दिख, हाँ भाभी सुंदर दिख रही।
सुंदर जो साला गुनाह नहीं है उसकी सज़ा मिली जा रही है। आप गुनाह करके बैठे हो आपको सज़ा नहीं मिल रही, सज़ा तो हम देंगे ना आप। <laughs> अब आपने गलत काम कर दिया है। जो जिस क्लिप जो वायरल हो रही है, जो अगर आज देखेंगे क्या होता है ऑन एयर, कैसे मारा गया।
विशाल ने ये भी बोला था कि मेरी मॉम देख रहे हैं, मेरे डैड देख रहे हैं, राइट? क्या फैमिली वालों का रिएक्शन अभी है?
वो लोग खुश तो नहीं होंगे यार, अपना बेटा जब रो, रो रहा है नेशनल television पे, हम दोस्तों पे इतना बुरा असर हुआ है तो विशाल पे कैसा असर, उसके घर वालों पे कैसा असर हो रहा होगा। आ, मैंने उसके पापा से मेरी बात हुई और हम बस टेलीकास्ट का वेट कर रहे हैं। आ, हमें बिग बॉस पे भरोसा है कि अरमान को एविक्ट करेंगे, निकालेंगे। नहीं निकालेंगे तो बिग बॉस पे हम प्रेशर बनाएंगे, क्योंकि जो गलत है वो गलत है। हमारा भाई नहीं मार सकता था क्या उसे? दो बार ऐसा एक एक चांटा मारता वो पानी भी नहीं मांगता अरमान।
Yeah.
आपने उसको तब जाके मारा है जब वो रेडी भी नहीं था और गलत हुआ है उसके साथ, आपको उसको गलत पोर्ट्रे किया गया है और आप अपनी चीज़ें भूल जाते हो। आपने जो गलत गलत गंदी गंदी चीज़ें बोली हैं, गंदी गंदी चीज़ें लाइफ में करी हैं, आप करो तो रा, रामलीला, दूसरा करे तो कैरेक्टर ढीला, तो ये तो वही वाली बात हो गई। और एक तो ये क्या ही चल रहा है, एक आप तीन लोग आए हो, वैसे ही आप इतना सारा आपको सपोर्ट मिला है और एक चली गई उसके बाद भी बाहर से आके सपोर्ट, ये तो क्या ही चल रहा है।
Strong. आप तो इतने क्लोज फ्रेंड हो ना विशाल के, राइट? कभी विशाल के अंदर इस तरह की हरकतें आपने देखी या कभी आपको विशाल इस तरह से बात करते हुए किसी और के बारे में सुना आपने कभी ये महसूस किया?
हम ऐसी चीज़ें डिस्कस ही नहीं करते हैं कभी। वो ऐसा लड़का ही नहीं है, जो उसको जानता है सब जानते हैं। आपने देखा नहीं कितने लोग सपोर्ट, कितने सेलिब्रिटीज सपोर्ट में आए, सब जानते हैं उसको, उसको किस तरह से पोर्ट्रे किया जा रहा है।
या
और वो भी ये कि ये क्रिमिनल लोग कर रहे हैं जिनकी कोई है, मैं क्या बोलूँ, ऐसे शब्द मुझे, हम अच्छे करके हैं वैसे शब्द यूज़ नहीं करते। एक तो जब नाच रहा था गेंडा कच्चा बादाम, वो उसके कंटेंट का मजाक उड़ा रहा है, कितना फनी लग रहा था वो।
या मच्छर बोला।
हाँ मच्छर ये सब बोल रहा है, वो खुद क्या क्रिमिनल लोग से वो सुनने गया है क्या अंदर? वो बिग बॉस से मेरा मेरा निवेदन है कि ऐसे क्रिमिनल्स को घर से निकालो और बेइज्जती करके निकालो कि आप ऐसी, आप आपको तीन लड़कियां ये नहीं पड़ी, आपको तीन लड़कियों से चैन नहीं आया, आपने अपनी मेड पे भी हाथ डाल दिया है ना, केस चल रहा है ना अभी, भाई इतने तो चिट्टे निकालूंगा मैं, मेरे दोस्त पे नहीं करना चाहिए था तुझे।
विशाल पे इससे पहले भी एक और वीडियो क्लिप बहुत वायरल हो रहा है जहां विशाल you know अरमान और कृतिका को जिम करते हुए देखते हैं और देख करके बोलते हैं कि विशाल भैया बड़े ही you know lucky हैं, बहुत भाग्यशाली हैं, जिस पर उनके लोकेश जो बोलते हैं कि मैं समझ रहा हूँ कि तू क्या देख कर बोल रहा है। आपने वो देखा क्लिप?
नहीं नहीं देखा है।
वहाँ पर ये कहा जा रहा है कि मतलब ये कहते हैं विशाल नजर आया कि बहुत लकी हैं, मतलब भैया बहुत लकी हैं। I mean Kritika को ही देख करके ऐसा ऐसा पोर्ट्रेट किया गया है।
सुंदरता की बात चल रही होगी, मैंने नहीं देखी है क्लिप, मैं अगर आप मुझे दिखा दें मैं देख के आपको उस पर कमेंट कर दूंगा। पर मुझे पता है कि वो कितनी रिस्पेक्ट करता है लड़कियों की, और जो लड़की उसे जानती है उन्हें पता है कि वो रिस्पेक्ट करता है लड़कियों की, कुछ गलत बात नहीं करेगा। सुंदरता की बात चल रही है, किसी को बदसूरत आप बोलो ना कि कृतिका अरमान भैया तो अनलकी हैं तो बदसूरत भी मिल गई इसे, तो आप ऑफेंड ले सकते हो कि तू कैसे बोल रहा है मेरी बीवी को बदसूरत। अब आप तो सुंदर कहा गया है आपको यार, आप इस पर कैसे ऑफेंड ले सकते हो? आप ये सब क्रिमिनल जो माइंडसेट होते हैं ना, इनको पता होता है कि इसको कैसे फंसाना है। क्रिमिनल माइंड जैसे आप, इनका तो पेशा है, इन्होंने चाइल्ड मैरिज करके भी तोड़ी हुई है, एक शादी करके दूसरी बीवी लाई हुई है। मुझे तो लगता है ये सब भी एक गेम प्लॉट है। ये जब इसके कच्चा बादाम विशाल के कंटेंट पे हंसते हैं ना, इनका कंटेंट ही तीन बीवियाँ हैं। ये फेमस होने के लिए इन्होंने शादी यहाँ की हैं। इनकी असली नज़र तो काम वाली पे थी, इनकी <laughs> असली बीवी काम वाली है।
जैसा आपने कहा कि अभी आप मतलब एपिसोड में थप्पड़ लगा है, थप्पड़ की गूंज है, थोड़ा वीडियो भी वायरल हो रहे हैं, क्या होगा, मतलब आप लोग की तरफ से क्या रिएक्शन होगा?
आम, क्रिमि-, देखो इसको आज तक ना हरियाणा में सज़ा मिली है ना, अब इस बार मुंबई में है, इस बार एफ I R यहाँ होगा। आपने अगर मारा है तो उसके खिलाफ तो, अ, होगा एक्शन तो होगा। हम बस वेट कर रहे हैं क्या दिखाया जाता है। और आप एविक्ट तो करना ही पड़ेगा बिग बॉस को, उसे करना ही पड़ेगा क्योंकि ये गलत हुआ है शो में। और हमें, हमें ली नहीं, अलाउड नहीं, अलाउड नहीं है।
बिकॉज शो में वायलेंस अलाउ नहीं।
क्यों भाई? आ, हमको जब बुलाते हैं तब दो करोड़ का फ़ाइन की बात करते हैं, किसी को मारा तो पेनल्टी है, दो करोड़ की पेनल्टी लगेगी और आ, निकाला जाएगा। तो अरमान क्या सगा है क्या इनका शो वालों का? इस पर कोई पेनल्टी या निकाला नहीं जाएगा क्या? वो ठीक है, वो शो वाला का शो देखेंगे, हम अपना काम लीगली करेंगे कि हम इस चांटे के खिलाफ अरमान पे क्या एक्शंस ले सकते हैं। हमें शो से कुछ नहीं, हमें शो पे तो हम भरोसा रखते हैं।
विशाल का जो पूरा गेम है ना, स्टार्ट से अगर हम बात करें ना, उनके ऊपर हमेशा से एक तो वो हमेशा लोग बोलते हैं कि बहुत एग्रेसिव है, बहुत वायलेंस का मतलब चिल्लाते हैं, अपनी बातें बहुत तेज़ तर्रार रखते हैं। You know Ranveer के साथ भी बहुत मचमच हो चुका है उनका, बहुत सारी बातें हो गई हैं। लोकेश के साथ बहुत अच्छी दोस्ती है। यहाँ लोकेश ने उनको सपोर्ट भी किया था, राइट, उनको कि ये वर्ड्स बोले थे, तू ऐसा मत बोल। ये पूरा जो आपने देखा या इसको आप कैसे देखते हैं?
अब ये विशाल को अग्रेसिव बोल रहे हैं तो ये तो इतने कैसे कंटेस्टेंट्स होंगे? अगर डॉली बिंद्रा के सीजन में आ जाते हैं तो इनकी हालत हो जाती। हर किसी का अपना एक प्ले होता है खेलने का। आम, आप किसी की एनर्जी मैच नहीं कर पाते तो उसको अग्रेसिव बोल देते हो, उसको एरोगेंट बोल देते हो। जस्ट बिकॉज वो आपकी सुन नहीं रहा है। आप बड़े हो तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप सही हो, आप एक्सपीरियंस हो इसका मतलब ये नहीं है कि आप सही हो। छोट उम्र में छोटों का भी अपना एक ओपिनियन हो सकता है, तो बस उसका किसी का ओपिनियन ना माना जा, ना मानना, अग्रेसिव होना होता है तो गलत हो भाई। आप आज पूरी जनता को दिख रहा है वो सपोर्ट कर रही है ना विशाल को, जो शो वाले नहीं देख पाए वो जनता ने देख लिया है। और इन तीनों को जो ये पायल, कृतिका और अपना क्रिमिनल है, इन तीनों की जो साजिश है ना, ये जनता को खुल, जनता के सामने खुल चुकी है। जितनी नहीं खुली वो हम मिलकर खोल देंगे।
क्योंकि जो इनके पास्ट के जो किस्से हैं, ऐसे इंसान तो शो में होना डिज़र्व नहीं करते हैं भाई। हम उनको अपना हीरो नहीं बना सकते, सॉरी। हमें अच्छे लोग चाहिए हीरो बनाने के लिए। इनको क्या लगता है कि अच्छे घर का लड़का है, चांटा वांटा मार दूंगा कुछ नहीं होगा। अच्छे घर के लोग ज़्यादा आपका बिगाड़ सकते हैं, जिसको खोने के लिए कुछ नहीं है हमारे पास भाई।
विशाल की बात करें, you know उनको शो में अनिल कपूर ने बहुत बुरी तरह से लताड़ा भी एक तरह से, जब बातें चल रही थी तो उन्होंने बहुत ज़ोर से स्कोल्ड किया, डांटा भी कि मैं तेरे से बात नहीं कर रहा हूँ, आपने वो देखा होगा। स्टार्ट से ही उनके ऊपर बहुत सारी, जब भी कोई टास्क आता है तो उनके ऊपर सारी चीज़ें आती हैं और लोकेश के ऊपर सारी चीज़ें, क्या लगता है कि इनके फॉलोअर्स बहुत ज़्यादा हैं इसलिए ये सब चीज़ें हो रही हैं उनके साथ?
I think ये सब ये सब तो शो में एंटर करने से पहले उनको बुलाया था कि आपके मेंटल पीस के साथ खेला जाएगा भाई। और मेंटल पीस के साथ किसके खेलने की ज़रूरत पड़ती है? जो एक स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट है।
Yeah.
आप वीक को क्या तोड़ोगे? आप स्ट्रॉन्ग पूरे घंटे पूरे पूरे के पूरे सीजन में अगर अकेला विशाल ही स्ट्रॉन्ग दिखेगा तो शो का ग्राफ नहीं बनेगा। ये सब चीज़ें होती हैं, ये शो में की जाती हैं आपके साथ ताकि आपका मनोबल टूटे। उसको लगा यार अनिल कपूर ने मुझे डांट दिया। अनिल कपूर डांट नहीं रहा है, बस उसका मनोबल तोड़ रहा है। अब उसको किस वे में लेता है विशाल, वो विशाल पे। विशाल को
यहाँ एक चीज़ बहुत खास दिखी, जब ये पूरा वाकया हुआ उस समय रणवीर जो उनके सबसे जो बिल्कुल नापसंद करते हैं वो उनको आकर बोलते हैं कि I can understand, मतलब I can feel sad for you, तो वो बिल्कुल
हाँ, जो जो ये चीज़ मैं बता रहा हूँ रणवीर जी समझ गए कि वो उसको डायरेक्टली डांटने के लिए नहीं डांट रहे, उसको बस उसको बस एक हिंट दे रहे हैं कि तेरे साथ क्या हो रहा है। उनका वे वो है, उसको तोड़, वो उनको तोड़ना ही पड़ेगा विशाल को, वरना कोई और स्ट्रॉन्ग ही नहीं दिखेगा भाई। ये ये मुझे ऐसा बैठ के ऐसा व्यूअर लगता है कि बस विशाल को तोड़ने की कोशिश हो रही है, ऐसे में विशाल हमारा खरा उतरेगा। उसके बाद जो ऐसी सब चीज़ें हो गई उसको भी टेंशन हो रहा होगा कि मेरे घर पे क्या सोच रहे होंगे, लेकिन उसको खुश होना चाहिए। उसको पता नहीं है कि घर पे सबको पता है, जनता को पता है कि तू गलत नहीं है भाई, जनता तेरा ही सपोर्ट कर रही है।
तो घर वालों की तरफ से जैसा आपने कहा कि लीगल एक्शन लेंगे, बट किस तरह से होगा या घर वालों के अभी तक उनका क्या रिएक्शन था कि वो कुछ करेंगे?
बस हम बस ऐसी कुछ ज़्यादा बात नहीं है हमारी, हमारी इतनी बात हुई है, हम बस आज के एपिसोड होने का वेट कर रहे हैं और जो हमें अरमान के खिलाफ करना है वो तो हम करेंगे।
और जिस तरह से पायल वापस आई, you know उनको वापस बुलाया गया शो में तड़का लगाने के लिए, और आके उन्होंने
<laughs> उन्होंने विनती की होगी शो वालों से, वो सच्चाई ये है कि पायल की जल गई, कृतिका हो गई सुंदर कह दिया, वापस इसने भी, अरमान ने भी कह दिया, इसने भी कह दिया, तो वह उसकी बेचारे की मैं क्या बोलूँ, उसकी लाइफ ख़राब है बेचारे की यार। एक तो पति ने भी ऐसा कर दिया, शो में भी दूसरी बीवी की तारीफ़ें हो रही हैं, तो इसकी जल गई। तो उसने कहा क्या करूँ क्या करूँ, कैसे फुटेज लूँ, आके ले गई फुटेज, वो भी झूठ बोल के, सबको पता चल गया।
कटारिया के साथ जो दोस्ती है विशाल की ना बहुत अच्छी दिखाई दे रही है, हर वक्त एक दूसरे के साथ खड़े हैं। आपको वो दोस्ती कैसी लग रही है?
अच्छा लगता है, अच्छा लगता है।
आपकी कमी महसूस नहीं हो रही है?
<laughs> कोई बात नहीं, आ, दोस्त होना बहुत ज़रूरी है। ऐसे चौबीस घंटे आप किसी अनजान घर, अनजान लोगों के साथ रह रहे हो, उसमें किसी के साथ आपकी दोस्ती हो जाती है तो वो बहुत ज़रूरी है। दोस्त का सपोर्ट नहीं है तो फिर आप अकेले हो जाते हो। जैसे जैसे जो जो अकेले थे वो एविक्ट होते गए ना। विशाल और लव- लोकेश क्यों है अभी तक? क्योंकि उनके पास एक ऐसा इंसान है जो एट एनी गिवन कॉस्ट मेरे साथ रहेगा, कोई नहीं तो ये रहेगा। अब तक दोनों को ऐसा मौका मिला नहीं है कि एक दूसरे को सेव कर पाए, नॉमिनेट कर पाए, तो इसलिए हम अब तक वो जज नहीं कर पाएंगे कि इनकी दोस्ती सच्ची है या बुरी है, आ, सच्ची है सच्ची आ, नहीं झूठी है। आ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है ये लोग खरे खरे उतरेंगे एक दूसरे पे, जब ऐसा मौका मिलेगा कि मैं विशाल को बचा सकता हूँ या मैं लोकेश को बचा सकता हूँ, एक दूसरे को बचाएंगे।
यहाँ पर एक बड़ा ट्विस्ट ये देखा गया जब अनिल कपूर ने लोकेश को खड़ा करके ये बोला कि तुम ओपनली ये बोलो कि तुम एलविश की सेना तुम्हें सपोर्ट ना करे, ये कितना सही लगा आपको?
अरे ये क्या बात हो गई यार, अब विशाल को बोलेंगे भाविन के फैंस को बोलो सपोर्ट ना करेंगे कैसे चलेगा यार। ठीक है, वो कि एलविश जब आता है अपनी एक बड़ी आर्मी लेके आता है, आ, तो किसी भी दूसरे कंटेस्टेंट्स के लिए वो एक ड्रॉबैक है, तो आ, उनके लिए ड्रॉबैक ना हो इसलिए बोला गया है वो। मैं और उसके बोलने से नहीं करेंगे कि एलविश के फैंस उसे वोट, उसको टेंशन की ज़रूरत नहीं है, वोट तो नहीं रुकेंगे।
उसने बोला भी कि मैंने बोल तो दिया लेकिन रुकने वाले। अगर आपको मौका मिला घर के अंदर जाने का या विशाल से बात करने का, क्या चीज़ें होगी जो आप उनसे कहना चाहेंगे?
उसे कहूँगा कि मनोबल मत टूटने देना, क्योंकि बाहर की जो जनता है उसे पता है कि तुम सही हो और सब तुम्हारा ही साथ दे रहे हैं, इन क्रिमिनल्स का कोई साथ नहीं दे रहा। और मौका मिला तो एक बार जो पायल अपना रस चखा गई है विशाल को, मैं जाके अरमान को मेरा रस चखाऊंगा, फिर तो फूट फूट के रोएगा वो। क्योंकि जब हम जैसे लोग का जब वो एक जो डायलॉग चल रहा था, जब नेज़ी फटेगा तब बहुत गंदा फटेगा, तो वैसा ही यहाँ भी हिसाब है, अगर हम फटे ना तो बहुत गंदा फटेंगे। एक मौका हमें भी देना, पानी भी नहीं मांगोगे, ये मेरी गारंटी, <laughs> पानी भी नहीं मांगोगे।
लास्टली जानना चाहेंगे, ये ये एक ऐसा शो है जहाँ पर आपकी इमेज बहुत बनती है और कई दफ़ा ख़राब भी हो जाती है। आपको क्या लगता है जिस तरह से विशाल के कैरेक्टर पर यहाँ पर सवाल उठे हैं, बाहर आने के बाद उनकी इमेज ख़राब हो सकती है?
नहीं नहीं, कहाँ ख़राब हुई, सब जनता जानती है। आप किसी के भी कमेंट्स पढ़ के देख लो, आप किसी भी प्लेटफॉर्म जियो पे देख लो, विशाल के इस पे देख लो, अरमान के इस पे देख लो, कुछ इमेज ख़राब नहीं हुई है, सब सपोर्ट ही कर रहे हैं, सबको पता है विशाल के इंटेंशन गलत नहीं थे।
थैंक यू. लास्टली ये भी जानना चाहेंगे, आप टॉप फाइव में किसको देख रहे हैं या विशाल को कहाँ देख रहे हैं?
विशाल को ऐसे ही लोग तो विनर बनते हैं जिनको तोड़ा जाता है। मुनावर को तोड़ा गया था, वो भी तो विनर बना था ना। मैं विशाल को एज अ विनर देखता हूँ।
थैंक यू सो मच हमसे बात करने। Thank you so much, thanks lot.
Thank you, thank you.